Hello everyone, welcome to my YouTube channel Uttam Ayurveda. आज मैं बात करने वाली हूँ वज्रदंती पौधे के उपयोग और फ़ायदे के बारे में। ये देखिए, ये ऐसा होता है इसका पौधा। आप सभी ने कहीं ना कहीं कभी ना कभी देखा ही होगा। ये पूजा पाठ में भी काम आता है और शंकर भगवान में चढ़ाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि इसका एक फूल चढ़ाने से एक रत्ती सोना चढ़ाने का फल प्राप्त होता है। तो चलिए जानते हैं इसके उपयोग और फ़ायदों के बारे में। वज्रदंती का पौधा पीले रंग के फूलों वाला एक सुंदर सा पौधा है। इस पौधे को बारलेरिया प्रायोनाइट्स के नाम से भी जानते हैं। वज्रदंती के पौधे में आयुर्वेदिक दृष्टि से कई गुण होते हैं। जोड़ों के दर्द, सूजन के लिए बहुत ही प्रभावशाली है। इन सभी के साथ वज्रदंती का पौधा दांतों के स्वास्थ्य के लिए रामबाण माना जाता है। तो आइए जानते हैं इसके उपयोग और लाभ के बारे में। दांतों के लिए वज्रदंती के लाभ। वज्रदंती के पत्तों का काढ़ा बनाकर उससे कुल्ला करने से मुंह की बदबू से राहत मिलती है। इसके पाउडर से मंजन करने से एंटी फंगल इन्फेक्शन दूर होते हैं। अक्सर देखा जाता है कि दांतों पर पीलापन जमा हो जाता है, ऐसे में लोगों को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। महंगे टूथपेस्ट का इस्तेमाल करने से भी पीलापन नहीं हटता। तो ऐसे में आप वज्रदंती के पाउडर से दिन में दो बार ब्रश करके देखिए, दांतों के पीलेपन से छुटकारा पा सकते हैं। इसमें मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मसूड़ों की सूजन को भी कम करता है। वज्रदंती के फूलों को पीसकर गुनगुने पानी के साथ लेने से बहुत ही जल्दी सूजन व दर्द में आराम मिलता है। दूसरा, खांसी, बलगम और सांस की समस्याओं में वज्रदंती का उपयोग। कफ बलगम को बाहर निकालने के लिए वज्रदंती की पत्तियों के रस को शहद के साथ मिलाकर दिया जाता है। यह अतिरिक्त बलगम को हटाने के साथ साथ गले को साफ करने में मदद करती है। वज्रदंती की सूखी छाल का चूर्ण खांसी के इलाज में बहुत ही कारगर होता है। इसके अलावा यह अस्थमा से पीड़ित रोगी के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद औषधि है। तीसरा, वज्रदंती त्वचा के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। जिन लोगों को एक्जिमा, खुजली या त्वचा की एलर्जी जैसी कुछ समस्याएं हैं तो उन्हें प्रभावित हिस्से पर वज्रदंती की पत्तियों से बनी पेस्ट लगाने पर लाभ मिलता है। इतना ही नहीं, यह पेस्ट फोड़े फुंसी और मुहासों से भी छुटकारा दिला सकता है। जिन लोगों को दाद या फंगल संक्रमण की दिक्कत हो, उनके लिए भी यह औषधि बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके लिए वज्रदंती की जड़ों को सुखाकर महीन पाउडर के रूप में पीस लेने से इस पाउडर को नींबू के रस में मिलाकर प्रभावित हिस्से पर लगाया जाता है। इससे बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। इस तरह से ये थी कुछ जानकारियाँ। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी, आप सभी लाइक करके, शेयर करके और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।